ग्राम बरमंडल में वी हजारों रुपे की लहसुन चूरी के मामले में राजूत पुलिस ने तीन आरोपियों को गरफतार किया द्रसल 6 सेप्टेम्बर को फरियादी परमन पिताश विंकलाल मारू निवासी बरमंडल के द्वारा राजूत थाने पर इपू दर्श कराई थी कि अग्यात वेक्तियों द्वारा घर से 20 कटी लहसुन की चोरी कर ले गए हैं पुलिस दोरा अपराद अग्यात वेक्तियों के प्रकरन दर्च की थे फरियादी के मकान का काम होने से उसके द्वारा लहसुन गाओं के ही दश्वत पाठिदार के मकान में रखी थी संपत्ती समंदी अपरादों में पुलिस सदिक्षक मनोश कुमाल सिंग द्वारा अग्यात वेक्तियों की धर पकड़ हेतू निर्देशित किया गया जिस पर से अतरिक्त पुलिस सदिक्षक इंदरजी सिंग बाकलवार औस सदारपुर स्दियोपी अशुतोष पटेल के मार्ग देशिन में थाना राजूत द्वारा मामले में तीन आरूपियों को गरफतार किया है स्दियोपी अशुतोष पटेल ने बताया कि 11 सेप्टेमर को मुगवी की सूशना प्राप्त हुई थी कि शुभम पाटिदा सुनील कुमावत जीवन कुमावत घटना की रात को बरखेडा रोड पर बैट कर परमना इन्वारू की लेसुन चोरी होने के समन्द में आपस में बाचीत करे हैं मुगवी की सूशना पत अतकाल तीनों व्यक्तियों को पकड़ कर ठाने पर लाया गया